नमस्कार, मैं हूँ विनय सिंह और आप विनय आई एकेडमी और झारखंड लाइव न्यूज़ चैनल का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम आपको बता दें कि आज हम बात करेंगे कि क्या 2019 के चुनाव में रणनीति सटीक बनाने पर BJP को रोक देगी सभी पार्टी, और इसी की शुरुआत में अलग-अलग राज्यों से आज हम बातचीत शुरू करेंगे और आपको समझाएँगे पूरा समीकरण कि कहां-कहां पर यह स्थिति हो सकती है। मसलन तेलंगाना हो, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, झारखंड, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, तमिलनाडु, बिहार, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। हर राज्य की विधानसभा की भी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और साथ ही साथ एक खास विश्लेषण करेंगे कि कैसे भारतीय जनता पार्टी को रोकने की कवायद की जा सकती है। उत्तर प्रदेश में अगर देखा जाए तो 80 सीट है लोकसभा की और यहाँ पर अगर कांग्रेस, बहुजन समाजवादी पार्टी और सपा मिल जाए तो फिर ये गठबंधन बहुत अच्छा करेगा। बिहार का अगर रुख किया जाए तो बिहार में 40 सीट है और 40 सीट में कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल अगर राज्य में एक साथ मिलकर चुनाव लड़े तो स्थिति थोड़ी वहाँ की बदलेगी और चेंज हो जाएगी तस्वीर। ये आपको बता दें कि राज्य में दोनों पार्टी अगर मिल जाए तो BJP को दिक्कत हो जाएगा। पश्चिम बंगाल की अगर बात करें हम तो 42 सीट है वहाँ पर। टीएमसी अगर सरकार जो है टीएमसी के साथ कांग्रेस मिल जाए तो वहाँ पर एक नया समीकरण बन सकता है। और ये हम आपको बता दें अलग-अलग राज्यों की तस्वीर से हम समझाने की आपको कोशिश कर रहे हैं कि अगर ये समीकरण बदलेगा तो कैसे। तीन सौ उनचास सीट है अगर देखा जाए तो 349 सीट है टोटल, जहाँ पर BJP को 11 स्टेट में और लगभग 16 राजनीतिक पार्टियाँ उसे पराजित कर सकती हैं। यानी कि 545 सीट लोकसभा का होता है और इस 545 सीट में से, और ये तस्वीर आपको हम दिखा दें कि ये देखिए यहाँ कर्नाटक में 28 लोकसभा का सीट है और जेडीएस कांग्रेस जिस प्रकार से अलायंस है, अगर वहाँ दोनों मिल जाए तो क्या स्थिति वहाँ की बदल जाएगी। ये एक विधानसभा की भी तस्वीर साथ में कि 28 सीट में जो अगर चुनाव एक साथ गठबंधन हो जैसा अभी है तो क्या BJP को नुकसान होगा। तो हम बात कर रहे थे कि 349 सीट है और जहां जिन राज्यों की बात कर रहे हैं जहाँ BJP को क्षेत्रीय दल के साथ मिल करके अगर चुनाव लड़ा जाए, जम्मू कश्मीर में देख लीजिए एक बार कि जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 6 लोकसभा की सीट है यहाँ पर अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस मिल जाता है एक और दूसरी और भाजपा और पीडीपी जो पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी है वो मिल जाए, यहाँ पर भी सीधा टक्कर हो सकता है। जम्मू कश्मीर विधानसभा की भी तस्वीर में छह सीट है और ये एक नुकसान हो सकता है भारतीय जनता पार्टी को। 349 सीट पर ये गठबंधन है और इस तीन सौ उनचास सीट पर गठबंधन कर दिया जाए तो यहाँ पर निश्चित रूप से मुश्किल होगा। चलिए झारखंड में आ जाते हैं। झारखंड में चौदह सीट कुल है और यहाँ पर कांग्रेस अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ या झारखंड विकास मोर्चा यानी कि जेवीएम को भी साथ ले ले, तीनों को साथ ले ले, तो यहाँ भी तस्वीर बदलेगी थोड़ी, क्योंकि चौदह सीट जो महत्वपूर्ण है तो इसमें अगर झारखंड विधानसभा में ये तीन पार्टी मिल जाए, कांग्रेस, जेएमएम और जेवीएम, तो चौदह में से थोड़ी मुश्किल होगी दस बारह सीट BJP के लिए जीतना। ये ऐसे 349 सीट पर हम बात कर रहे हैं जहाँ आने वाले समय में एक परिवर्तन साफ-साफ दिख रहा है। और ये परिवर्तन इसलिए हम बात कर रहे हैं, महाराष्ट्र में चलिए ले चलते हैं आपको, जहाँ 48 सीट है, 48 सीट है, और ये 48 सीट में अगर कांग्रेस एनसीपी से अलायंस कर ले और साथ में शिवसेना इस बार नाराज है, तो उम्मीद की जा रही कि शिवसेना भी इनके साथ आ जाएगी, तो विधानसभा की तस्वीर भी बदल जाएगी बाद में और संसद की तस्वीर भी बदलेगी। जो 48 सीट होगा उस 48 सीट में इस बार अगर मिल जाए लोकसभा के लिए और बाद में विधानसभा के लिए, तो भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर भी एक नुकसान हो सकता है। और ये उत्तर प्रदेश की तस्वीर है, 80 सीट जहाँ पर है, कांग्रेस, बसपा और सपा ये तीन अगर मिल जाते हैं तो फिर ये खेल थोड़ा चेंज होगा। और 2017 का विधानसभा चुनाव में सपा और कांग्रेस साथ थी, लेकिन बाद में बसपा ने बाद में समर्थन भी की उपचुनाव में, तो स्थिति बदला भी आपने देखा होगा। तो उत्तर प्रदेश में 80 सीटें लोकसभा की हैं और ये महत्वपूर्ण राज्य है। अगर किसी पार्टी को संसद में जाके सरकार बनानी है तो इस 80 में तो विचार करना होगा, और यहाँ अगर सफल परीक्षण होता है तो स्थिति तो फिर बदल जाएगी। ये आपको तस्वीर अब हम ये दिखा रहे हैं, बंगाल वाली तस्वीर आ गई है हमारे पास। और इसमें जो हम बात कर रहे थे कि क्या ममता बनर्जी के साथ में बंगाल की जो बयालीस सीट है वहाँ, और इसमें टीएमसी और अगर कांग्रेस मिल जाए, थोड़ी सी फॉर्मूला तो लगता है टिपिकल है, लेकिन अगर मिल जाए तो स्थिति थोड़ी चेंज हो जाएगी। और वर्तमान में जिस प्रकार से वहाँ पर BJP भी बढ़त बना रही है, इससे उम्मीद की जा रही है कि ये ममता बनर्जी ऐसा स्टेप ले सकती है। देखिए, ऐसे कई प्रांत हैं जिसमें सभी मिलाकर के तीन सौ उनचास सीट होता है। सोलह क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टी है सिक्सटीन, जो ये तय कर लें कि हमें स्वयं किस, कितना भी नुकसान हो और हम BJP को अगर हराना चाहते हैं तो फार्मूला उनके पास है। लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या सारी पार्टियाँ अपने मुद्दे को छोड़कर सिर्फ BJP को हराने के लिए एक मंच पर आ जाएँगे, और एक मंच पर आ जाएँगे तो क्या क्षेत्र की जनता उनके साथ खड़ा हो जाएगी? चलिए और कुछ राज्य को देख लेते हैं। हरियाणा में अगर बात की जाए तो 10 सीट है। यहाँ इंडियन नेशनल लोकदल अगर कांग्रेस से मिल जाए तो यहाँ की भी स्थिति बदलेगी लोकसभा के अंदर में। तेलंगाना में 17 सीट है। टीआरएस राज्य में भाजपा के खिलाफ थर्ड फ्रंट की वकालत कर रही है, तो उम्मीद किया जा रहा है कि यहाँ भी एक नया प्रयोग होगा 17 सीट में। आंध्र प्रदेश में 25 सीट है। अगर वहाँ तेलुगु देशम पार्टी और भाजपा से दूर चली जाती है तो कांग्रेस टीडीपी के नजदीक आ जाएगी। और ऐसे में एक नया प्रयोग से उम्मीद किया जा रहा है। तमिलनाडु में भी अगर आप स्थिति देखेंगे तो यहाँ पर राज्य में पिछले विधानसभा में कांग्रेस डीएमके एक साथ थी और 2019 में एक बार फिर से अगर आ गए तो एआईडीएमके और BJP जो गठबंधन करने वाले हैं उनको भी एक जोरदार झटका मिल सकता है। यानी कि यूपी की 80 सीट देख ले, महाराष्ट्र की 48, पश्चिम बंगाल की 42, बिहार की 40, तमिलनाडु की उनचालीस, कर्नाटक के 28 यानी कि 28, आंध्र प्रदेश के 25, तेलंगाना के 17, झारखंड के 14, जम्मू कश्मीर के 6 और हरियाणा के 10। सारी क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं यहाँ पर और इसके साथ अगर मिल जाएँगे तो ये एक चुनावी गठबंधन, प्री पोल हो या पोस्ट पोल हो, यहाँ पर 16 क्षेत्रीय राजनीतिक दल से अगर मिल जाया जाए, अब थोड़ा मुश्किल होगा। देखिए, मायावती, अखिलेश, चंद्रबाबू नायडू, चंद्रशेखर राव, तेजस्वी यादव, सारे लोग, ममता बनर्जी, अगर एक साथ एक मंच पर बैठ जाएँ और बाद में ये सोचे तय करे जो मुश्किल लगता है। देखिए, सोचने में राजनीति है, कभी भी यहाँ पर कोई भी चीज़ें पलट जाती हैं। तो अगर ये उम्मीद और कयास लगाया जाए कि 2019 चुनाव जीतना और जिस प्रकार से महँगाई दिनों दिन बढ़ रही है, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, BJP के पास विकल्प नज़र नहीं आता है क्योंकि मध्यम क्लास उन्हें वोट कर रहा है। गरीब को जो फ़ायदा मिला है उसको फ़ायदा BJP को मिलेगा, लेकिन सवाल उठ रहा है कि मिडिल क्लास किधर जाएगा? क्या उसके पास दूसरी पार्टी का विकल्प नहीं है और इसलिए महँगाई बढ़ती जा रही है? तो इन राज्यों में अगर कोई सटीक रणनीति अमित शाह, नरेंद्र मोदी की नहीं होती है तो फिर कांग्रेस आगे आ जाएगी। जो कांग्रेस ढाई परसेंट जनता के साथ आज खड़ी है, ये अगर 30-35 परसेंट हो गया तो फिर से कांग्रेस और उसके सहयोगी पार्टी सरकार बना लेगी। अगर आपको विनय आईएएस एकेडमी और झारखंड लाइव न्यूज़ चैनल का विश्लेषण पसंद आता है, दोनों चीज़ें हैं, एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ़ व्यू से भी हमारी वीडियो बनाई जाती है। और ये देखिए, ये जो सम्मान मिला है विनय आईएएस को, इसकी तस्वीर देख रहे हैं आप, और जिस प्रकार से रिज़ल्ट भी है। तो चलिए हम बताएँ कि अगर आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके जो लाल रंग का आइकन दिख रहा है उसको दबा दें। और हमारी वीडियो अगर पहले आपको चाहिए तो आप हमें जल्दी से जल्दी आप इसे सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाएँगे और साथ ही साथ आप लिख भेजेंगे आपको कोई नई वीडियो अगर चाहिए होगा तो। ये सम्मान समारोह की तस्वीर है, जब बच्चे आईएएस करते हैं तो उन्हें जो सम्मानित किया जाता है अलग अलग। और ये हमारा जो नया हाथा सेंटर जो खुला है पश्चिमी सिंहभूम में, तो उसकी भी तस्वीर आप देख रहे हैं। ऐसे करके हमारी 45 सेंटर्स हैं, तो आप उसका लाभ ले। देखिए, विकलांग बच्चा जो नौकरी में गया है और उसकी तस्वीर आप इस समय में देख रहे हैं स्क्रीन पर। और ये ये जो हमारा सेमिनार चलता है अलग अलग स्थान पर, आप अपने शहर में भी अगर सेमिनार करना चाहते हैं तो हमें आप लिख भेजेंगे।